आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमें cost of living index number find करना फॉर द फॉलोइंग डेटा। तो हम क्या करते हैं, हमने एक टेबल बनाया है। हम इस टेबल में यहाँ पे ग्रुप लिखेंगे फिर से, देन ग्रुप के अकॉर्डिंग यहाँ पे हमारा जो क्वांटिटी है, ठीक है, क्वांटिटी लिखेंगे जिसको हम डिनोट करेंगे W से। देन ये बेस प्राइस है, ये जो बेस ईयर का प्राइस है इसे P नॉट लेते हैं, क्वांटिटी को हम W ले रहे हैं, इस प्राइस को P1 लेते हैं। तो यहाँ P नॉट लिखेंगे, यहाँ करस्पॉन्डिंग P1, फिर हम P फाइंड करेंगे दैट इज, तो ये होता है P1 upon P naught into hundred के इक्वल, एंड देन यहाँ PW करेंगे। तो फूड को अगर F से डिनोट करता है, क्लोथिंग को C से, फ्यूल एंड लाइटनिंग को F से, हाउस रेंट को H से और मिसलेनियस को M से, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास कितने हैं, फाइव हैं। तो यहाँ पे अगर हम इसको फाइव पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं ताकि हमारा कैलकुलेशन जब हम करें तो हमें उसको देखने में क्लियर क्लियर हो। तो ये हमारा सेकेंड पार्ट, ये हो गया हमारा third part, this is the fourth part, और एक पार्ट जो है वो हम हमारे टोटल के लिए रखेंगे, ठीक है। सो अगर फर्स्ट हम देखते हैं तो फर्स्ट क्या है, फूड, ठीक है, फिर क्लोथिंग है, देन हमारे पास लाइटनिंग है, फ्यूल एंड लाइटनिंग है, देन हमारे पास आ, उसके बाद है house rent and then miscellaneous. अब W जो क्वांटिटी है वो है, तो ये कितना हो गया, five, ten, seventeen, twenty two, twenty five के इक्वल। तो यहाँ पे हमें टोटल देखना है, तो ये जो समेशन ऑफ W है, मतलब ये पूरा जो टोटल है, तो अगर देखें फाइव प्लस टेन, ठीक है, फिर सेवनटीन ऐड करेंगे, then twenty two and then twenty five, तो ये पूरा टोटल तो हो गया सेवेंटी नाइन के इक्वल। देन हम पी नॉट अगर देखते हैं तो वो कितना है, फोर्टी, थर्टी, ट्वेंटी, तो ये forty, thirty, twenty, then sixty and seventy ये आ गया। देन पी वन देखें तो ये है twenty, thirty five, twenty, thirty five, ten, then ten and eight, ये है। तो अब पी की वैल्यू देखें तो ट्वेंटी डिवाइडेड बाई फोर्टी, और जब इसको हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये फिफ्टी हो गया। Then thirty five divide by thirty, और जब हम इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, तो इस ये हो जाएगा थ्री फिफ्टी बाई थ्री के इक्वल, ठीक है। उसके बाद ten divide by twenty into hundred अगर करते हैं तो ये फिर से फिफ्टी हो गया। Then ten divide by sixty into hundred अगर करें तो ये आ जाएगा फिफ्टी बाई थ्री के equal. Then eight divide by seventy into hundred करते हैं तो ये हो गया एट्टी बाई सेवन के इक्वल।
अब फिफ्टी इंटू फाइव देखें तो ये हो गया टू फिफ्टी के इक्वल। देन अगर हम three fifty into ten divide by three करते हैं, ठीक है, तो ये हो जाएगा थर्टी फाइव हंड्रेड बाई थ्री के इक्वल। देन अगर हम देखें फिफ्टी इंटू सेवनटीन तो ये हो गया हमारे पास एट फिफ्टी के equal. Then fifty into twenty two divide by three तो ये हो गया इलेवन हंड्रेड बाई थ्री के equal. Then eighty into twenty five और डिवाइड बाई सेवन तो ये हो गया टू थाउजेंड बाई सेवन के इक्वल। तो अगर हम यहाँ देखें समेशन ऑफ पी डब्ल्यू तो कितना हो गया two fifty plus thirty five hundred by three plus eight fifty plus eleven hundred by three plus two thousand by seven, ठीक है। तो अगर हम देखें तो यहाँ पे हम इसे लिख सकते हैं कि इसको हम यहाँ पे एलसीएम लेते हैं ट्वेंटी वन का, ठीक है। तो ट्वेंटी वन इंटू टू फिफ्टी अगर करें तो ये फाइव टू फाइव ज़ीरो हो गया plus thirty five hundred into seven करेंगे तो ये हो जाएगा two five four double zero के two four five double zero. Then eight fifty into twenty one करते हैं तो one seven eight five zero plus eleven hundred into seven that is seventy seven hundred plus two thousand into three that is six thousand, ठीक है। तो जब हम इन सबको ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा five two five zero plus two four five double zero plus one seven eight five zero plus seventy seven hundred plus six thousand, तो ये हो गया हमारे पास six one three double zero upon twenty one के इक्वल, ठीक है। अब हम अगर देखें हमें क्या फाइंड करना है, cost of living index number, तो सी एल आई ये होता है summation of P W upon summation of W, that is six one three double zero upon में ट्वेंटी वन होल अपॉन में समेशन ऑफ डब्ल्यू कितना था सेवेंटी नाइन, तो ये हो जाएगा six one three double zero upon में ट्वेंटी वन इंटू सेवेंटी नाइन, ठीक है। तो six one three double zero divide by पहले ट्वेंटी वन करते हैं और फिर सेवेंटी नाइन करते हैं, तो ये जो वैल्यू है ये इक्वल हो गया हमारे पास थर्टी सिक्स पॉइंट नाइन फाइव के। So this is the required cost of living index and our answer.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।